अप्रेंग के अच्छे होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रीम 11 में मेगा ग्रैंड दी कैसे विन करें कैसे हम बहुत बड़े कंपेटिशन को बीट करके यहां पर रैंक वन लाकर क्रोडों का प्राइज विन कर सेगे और दोस्तों इसी वीडियो में मैं आपको प्रूव के साथ बताऊँगा कि किस तरह से ग्रैंड लीक की टीम बनाई जाती है चार क्रोड की टीम में आपको कौन सी स्ट्रेटेजी अपरैनी चाहिए जिससे कि आप भी यहां पर कभी न कभी रैंक वन लाकर क्रोडों का प्राइज विन कर स्कोर अब दोस्तों जब भी आप टीम बनाते हो मेगा ग्रैंड लीक की जब आप टीम बनाते हो तो उस टीम में आपको कम से कम दो बड़े प्लेयर को अपनी टीम से ड्रोप करना ही पड़ेगा अब इसके अलावा आपको और चीजों का भी जिएन में रखना जैसे कि आपने दो बड़े प्लेयर को अपनी टीम से ड्रोप कर जिया इसके अलावा कम से कम दो ट्रम कार्ड को अपनी टीम में सेलेट करना ही पड़ेगा ट्रम काड यानि कि जिसका सेलेक्शन परसेंटेज 10 परसेंट 20 परसेंट हो उस प्लेयर को आपको अपनी टीम में सेलेक्ट करना पड़ेगा अब दोस्तों इसी चीछ से आपका काम नहीं चलेगा आपको कुछ और भी करना आप गलतियां क्या करते हो जैसे कि माली जी आपने 20 टीम बनाई या फिर 10 टीम बनाते हो जैसे कि मैंने आपको बता कि दो बड़े प्लेयर को आपको ड्रोग करना पड़ेगा अब गलतीय आप क्या करते हो कि जैसे किविए 10 टीम में से वो जो दो नहीं दो टीम में रख लिया, दो टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना जिया, इसी तरह से जो टरंप प्लेयर होते हैं, उनको भी आप ठीक ऐसे ही दो तीन टीम में रख लिया, दो तीन टीम में नहीं रखा, तो ये गलती आपको बिलकुल भी नहीं करने हैं, और 99% लोग यही गल और इसी तरह से जो दो ट्रम प्लेयर थे जिनको आपने श्लैट गया उन दो ट्रम प्लेयर को आपको अपनी सबी टीम में रखना है तब ही आपकी ग्रैंड लिक दिन होगी अब मैं आपको प्रूव के साथ ड्रीमिला अकाउंट में लेकर चलता हूं और वहां से आपको ठीक से समझाता हूं तो दोस्तों अब हम अपने ड्रीमिला अकाउंट में आचुके तो यहां पर सबसे पहले तो हम विनर में चलते हैं अब यहां पर जैसे यह दिल्ली और कोलकत्ता का मैच है यहां पर इसने च्यार क्रोड का प्राइज विन किया था एक बर हम इसकी टीम को ओ पड़ेगा अब इस टीम में डैविड वारौनर इसकी टीम में नहीं इसको हर पडेलं इसकी टीम में नहीं इसके राव दोस्तों जादतर लोगों यहां पर आंद्रे रसल को Mena है था लेकिन इसका कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों यूनिक तक खास करके यहां पर वरुण चक्रवर्ती इसका स्लेक्षन पर्षेंटेज देखें तो कितने कम लोगों ने इसको अपनी टीम करोड का प्राइज आसानी से विन कर लिया तो दोस्तों आपको कम से कम दो बड़े प्लेयर को ड्रोप करना पड़े गया और एक कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन आपको कम सेलेक्षन पर्षेंटेज वाले प्लेयर को स्लेट करना पड़ेगा अब जैसे कि हम एक टीम का एक और ले लेते हैं जैसे कि यह मुंबई और राजस्तान का एक मैच है अब इसमें इस बंदे की हम एक बर टीम को ओपन करके देखते हैं जिसने दो करोड का प्राइज विन किया था अब दोस्तों यहां पर भी आपको कुछ चीजे समझनी है जैसे कि इसमें इस बंदे ने भी कि हैं यहां पर दस दस प्लेयर के साथ यहां पर दो क्रोड का प्राइज विन कर लिया था यहां पर बटलर फ्लोप गया था अब इसमें इसके दो बड़े प्लेयर कोन से थे जैसे कि इस टीम में यह जैसिजवाल इसके पास नहीं था और रोहित सरमा भी इस टीम में नहीं, यानि कि दो बड़े प्लेयर इस टीम से मिस हुए हैं, और इसमें ट्रम प्लेयर की बात करें, तो ट्रम प्लेयर यहां पर टी डेविड कम लोगों ने इसको अपनी टीम में सेलेट किया है, और यहां पर मधवाल, अब दोस्तों कैप्टन बना है, रोहित सरमा को कैप्टन बना है, हार्दिक पांडिया को कैप्टन बना है, यजे स्वी जैसवाल को कैप्टन बना है, और जोस बटलर को कैप्टन बना है, लेकिन इसका कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों यूनिक था, जैसे कि यहां पर मधवाल, इसक जो selection percentage देखे तो 9% लोगों ने इसको अपनी टीम में रख रखा है अब इसने इसको टीम में भी रखा साथ में इसको captain wise captain बना है इस वज़े से इसने यहां पर grand league win की अब दूसरा इसने captain भी unique बना दिया trained world को बहुत कम लोगों ने captain wise captain बना है और दोस्तों dream eleven में अक्सर आप देखते हो कि यह तो captain अगर wise captain बोलर में से बनाएंगे तो captain यहां से बनाएंगे लेकिन यहां पर इसने दोनों ही बोलर को captain wise captain बना है इस वज़े से इसका competition बहुत ही कम हो गया है तो यह आपको करना है अब 10 team में अगर आपने इस team में रोहित सर्मा को drop किया तो आपको यह नहीं करना है कि आपने 4 team में रोहित सर्मा को drop कर दिया, 2 team में कप्तान बना दिया, 2 team में wise captain बना दिया, इसी तरह से इस player को 4 team में रख लिया, 4 team में drop कर लिया, 2 team में कप्तान बना दिया, यह आपको नह एक्षन पर्सेंटेज वाले प्लेयर को अपनी सारी की सारी टीम में रखना पड़ेगा तबी आपकी Grand League विन होगी अगर आप सारे प्लेयर को उथल पुथल कर दे होगे तो आपका कॉंबिनेशन बहुत बड़ा हो जाएगा और आपकी कभी भी रैंक वन नहीं आएगी तो ये गलती आपको बिलकुल भी नहीं करनी है इसके लाव दोस्तों अगर आपको और ज़्यादा कम्पेटिशन कम करना और आपको सच में Grand League विन करनी है तो आज की डेट में माई 11 सरकिल सबसे बेस्ट अप्लिकेशन है मेगा Grand League विन करने के लिए क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो पहला प्राइज डेड़ करोड दो करोड तीन करोड तो है कि साथ में आप यहाँ पर शांदार थार गाड़ी एक्सवी गाड़ी भी विन कर सकते हो और टोप 10 रैंक पर आकर भी आप यहाँ पर अच्छे अच्छे प्राइज विन कर सकते हो और दोस्तों जब आप पहली बार इस एप्लिकेशन पर आओगे तो यहाँ पर जो 49 का कैस बोनस मिलेगा और इन्वाइट को यूज करते हो तो आपको पहले डिपोजिट पर 20% एक्स्ट्रा कैस मिलेगा तो इसका लिंक और इन्वाइट कोड दोनों मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है इसके लाव दोस्तों यहाँ पर और और अच्छी ग्रेंड लिग है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो मिनी ग्रेंड लीग भी आप आई फॉन भी विन कर सकते हो तो यहाँ पर कंपटिशन कम है और जीतने की प्रोबलेटी बहुत ही ज़ाद है तो यहाँ पर आपको जरूर से ग्रेंड की टीम बनाईए और यहां पर रैंक बन लाकर करोड़ों का प्राइज विन कीजिए और दोस्तों यह हमारा टेलीग्राम चैनल है यहां पर भी आपको जरूर से जुड़ना है क्योंकि टोस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रुवाइड करते हैं स्मॉल लिग प्लस ग्रैंड लिग दोनों की तो इसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है उस लिंक से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाएए लिंक से उपन हो तो आप सर्च करके भी हमारे रियल चैनल से जुड़ सकते हो आपको का एक मात्र पहचान होती है तो दोस्तो इस तरह से आपको मेगा ग्रैंड लिग की टीम बनाने जो चीजे मैंने आपको बताई हैं जैसे कि दो बड़े प्लेयर को अपनी टीम से ड्रोब करना है दो कम सेलेक्शन परसेंटेज वाले प्लेयर को अपनी टीम में सेलेक्ट करना ह तब ही आपकी यहाँ पर ग्रैंडिक विन होगी, तो यह चीज़े आपको जरूर से ध्यान में रखनी है, और दोस्तों इस चैनल को आपको जरूर से सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इस चैनल पर आपको मैं बहुत इंपोर्टेंट नोलेज वाले वीडियो देता हूँ, तो